Hey guys welcome to MyOnlineCA. मेरा नाम है देव। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं SFT statement of financial transaction क्या होता है, क्योंकि रिसेंटली यहाँ पे गवर्नमेंट ने Income Tax Portal के ऊपर एक AIS एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट यहाँ पे लॉन्च किया हुआ है। तो गाइस पहले एसएफटी के अंदर क्या होता था, केवल जो हाई वैल्यू ट्रांजैक्शन होते थे केवल वही दिखाए जाते थे, लेकिन अब इसका क्राइटेरिया काफी बढ़ा दिया गया है। छोटी से छोटी चीज और बड़े से बड़ी चीज, ये सारी चीजें अब एसएफटी के अंदर यहाँ पे reporting होने वाली है। तो गाइस आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे कि एसएफटी का जो क्राइटेरिया वो कितना बढ़ाया गया है, अब आप जो भी ट्रांजैक्शन करेंगे किस किस टाइप के ट्रांजैक्शन आपके यहाँ पे रिपोर्ट होंगे। गाइस वीडियो को शुरू करने से पहले बताना चाहूंगा, अगर आप लोग एक एक्सपर्ट के थ्रू अपनी रिटर्न फाइल करवाना चाहते हैं, लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो देखिए गाइस आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, पहले गाइस एसएफटी के अंदर क्या होता था, केवल जो हाई वैल्यू ट्रांजैक्शन होते थे सिर्फ वही दिखाई देते थे। मतलब पहले जो 26 एएस हुआ करता था उसके अंदर आप जब भी नीचे जाते थे तो आपके जितने भी हाई वैल्यू ट्रांजैक्शन होते जो 10 लाख रुपए के ऊपर होते थे वही सिर्फ यहां पे आपको दिखाई देते थे। इसके अंदर जैसे नॉर्मली आपकी बैंक की एफडीज हो गई, मतलब एफडी अगर 10 लाख के ऊपर की है तो आपको एसएफटी के अंदर दिखाई देती थी, या आपने मान लीजिए म्यूचुअल फंड के अंदर 10 लाख से ऊपर इन्वेस्ट किया हुआ है, या स्टॉक्स अगर बाई कर रखे, तो ये दो तीन चीजें आपको केवल एसएफटी के अंदर दिखाई देती थी। लेकिन गाइस जब से यहाँ पे ais portal लॉन्च हुआ है, यहाँ पे छोटी से छोटी चीज और बड़े से बड़ी चीज यहाँ पे दिखाई देती है। जैसे गाइस आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, यहाँ पे आपका छोटे से छोटा डिविडेंड जो है जिस भी कंपनी का होगा वो यहाँ पे आपको दिखाई देगा। उसके अलावा गाइस जो इंटरेस्ट भी है, पहले बैंक का इंटरेस्ट क्या होता था, जो भी बैंक जो इंटरेस्ट के ऊपर टीडीएस काटता था केवल उसी का इंटरेस्ट जो है आपको पहले 26 एएस में दिखाई देता था। लेकिन गाइस अब एआईएस के अंदर क्या हो गया, एआईएस के अंदर आपका चाहे जितना भी इंटरेस्ट मिला हो, 50 रुपए भी इंटरेस्ट अगर बैंक ने आपको दिया है तो वो भी यहाँ पे एसएफटी के अंदर दिखाई देगा आपको। और गाइस सबसे इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पे ये कि आपने जो भी शेयर्स बाय कर रखे हैं, जैसे आप सभी लोगों को पता होगा हमारे इंडिया के अंदर दो डिपॉजिटरी है, सीडीएसएल और एनएसडीएल। मतलब आप जिस भी ब्रोकर के साथ में अकाउंट खुलाए, चाहे जीरोधा, ग्रो, अपस्टॉक, इन दोनों के ऊपर एक ना एक आपको जो है अपना आपका अकाउंट ओपन होता है। तो गाइस यहाँ पे क्या हो गया, जितने भी आप शेयर्स बाय कर रहे हैं, चाहे छोटे से छोटा शेयर्स हो या बड़े से बड़ा अमाउंट हो, तो दोनों ही गाइस सीडीएसएल और एनएसडीएल आपके सारे शेयर की यहाँ पे एआईएस के अंदर यहाँ पे reporting कर रहा है। जी हाँ, तो आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, यहाँ पे कोई भी शेयर अगर सेल आउट हो रखा है तो उसकी भी यहाँ पे reporting हुई है। जबकि गाइस आपको 26 एएस में ऐसा कुछ भी पहले यहाँ पे नहीं दिखाई देता था। उसके अलावा गाइस अगर मैं म्यूचुअल फंड्स की भी बात करूं तो गाइस पहले भी क्या होता था, म्यूचुअल फंड की reporting तब भी होती थी जब आप एक पर्टिकुलर फंड हाउस के साथ में 10 लाख रुपए के ऊपर ट्रांजेक्शन करते थे। लेकिन गाइस एआईएस के आने के बाद में क्या हो गया, जैसे हमारे इंडिया के अंदर दो म्यूचुअल फंड यहाँ पे रजिस्टर्ड है, एक कैम से और एक के फिनटेक है। तो गाइस दोनों ही यहाँ पे चाहे छोटे से छोटा अमाउंट हो या बड़े से बड़ा अमाउंट हो, वो दोनों ही चीजें यहाँ पे आपके एसएफटी जो AIS portal है उसके अंदर यहाँ पे reporting चालू है। तो चलिए गाइस डिटेल में समझते हैं कि आखिर ये जो एसएफटी है ये किनको फाइल करना पड़ता है, क्यों फाइल करना पड़ता है और इसके अंदर कौन-कौन से ट्रांजैक्शन यहाँ पे इंक्लूडेड है। तो देखिए हम लोग पहले, अ, जो है, पहले जो 26 एएस चल रहा था उसकी बात कर लेते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल के साथ में बता-, बताऊंगा। जैसे एक आपका एसएफटी तब लगता था जब आपका जो बैंक के अंदर कैश डिपॉजिट है, अगर आपने 10 लाख रुपए से ऊपर ज्यादा यहाँ पे जमा करा रखा है तो आपका जो भी बैंक है वो यहाँ पे एक एसएफटी बना के Income Tax डिपार्टमेंट को यहाँ पे भेजता था। उसके अलावा अगर मान लीजिए अगर आपने कोई भी एफडी करा रखी है अपने किसी भी बैंक अकाउंट के, बैंक के साथ में 10 लाख रुपए के ऊपर एक साल के अंदर, तो गाइस उसकी भी एंट्री जो है बैंक एसएफटी बना के यहाँ पे भेजा करता था। उसके अलावा अगर मान लीजिए आप किसी कंपनी को अगर आप 1 लाख रुपए के ऊपर का कैश के अंदर पेमेंट कर रहे हैं या 10 लाख रुपए के ऊपर का कैश मतलब बाय बैंक पेमेंट कर रहे हैं, तो गाइस चाहे वो आपका क्रेडिट कार्ड कंपनी हो या कोई सा भी बैंक हो, तो उसकी भी reporting यहाँ पे एसएफटी के अंदर जाती थी। इसके अलावा अगर मान लीजिए आपको किसी पर्सन से यहाँ पे 10 लाख रुपए से ज्यादा के बॉन्ड वगैरह अगर आपको रिसिप्ट मिल रही है, मतलब अगर आप बॉन्ड वगैरह बाई कर रहे हैं 10 लाख रुपए के ऊपर, तो जिस भी कंपनी का बॉन्ड है उसको भी एसएफटी के अंदर यहाँ पे reporting करनी पड़ती थी। इसके अलावा गाइस आपके मान लीजिए 10 लाख रुपए के अगर शेयर है किसी भी कंपनी के, एक पर्टिकुलर कंपनी के, तो वो कंपनी यहाँ पे एसएफटी के अंदर यहाँ पे reporting करती थी। उसके अलावा बाय बैक भी अगर 10 लाख के ऊपर है तब भी reporting करना पड़ता था। इसके अलावा अगर मान लीजिए mutual fund, particular mutual fund house से अगर आपने 10 लाख रुपए से ज्यादा यूनिट परचेज कर रखे हैं एक पर्टिकुलर म्यूचुअल फंड हाउस से, तब भी गाइस वो म्यूचुअल फंड हाउस जो है एसएफटी के अंदर reporting करता था। इसके अलावा गाइस पहले जो अगर आप मान लीजिए फॉरेन करेंसी को सेल आउट करते हैं, उससे अगर आपको 10 लाख से ज्यादा रिसीव हो रखा है तब भी यहाँ पे उसको यहाँ पे reporting करना पड़ता था। इसके अलावा अगर आप मान लीजिए कहीं पे प्रॉपर्टी बाय कर रहे हैं और उसमें जो आपने पेमेंट की है, अगर प्रॉपर्टी की जो पेमेंट है अगर 10 लाख रुपए के ऊपर है, या फिर आप जहां पे रजिस्ट्री करवा रहे हैं उसमें जो वैल्यू है वो 30 लाख के ऊपर है, तब भी गाइस वो एसएफटी के अंदर यहाँ पे जो ट्रांजेक्शन आपकी दिखाई जाती है। इसके अलावा गाइस अगर आपको किसी से कैश का जो पेमेंट है वो 2 लाख रुपए के ऊपर हुआ है कैश के अंदर, तब भी गाइस उस बंदे की जब भी टैक्स ऑडिट होती थी तो उसके अंदर भी यहाँ पे reporting होती थी। इसके अलावा गाइस नोटबंदी के टाइम पे जिन्होंने बारह लाख पचास हजार रुपए करंट अकाउंट के अंदर जमा कराए थे या 2.5 लाख रुपए सेविंग अकाउंट के अंदर, तो गाइस उस टाइम पे भी बैंक ने यहाँ पे reporting की थी एसएफटी के अंदर। गाइस अभी मैंने आपको कुछ जो एग्जाम्पल बनाया वो पहले तक बिल्कुल एप्लीकेबल थे और अभी तक एप्लीकेबल है, जो 26 एएस में भी आपको आसानी से साथ में दिखाई देते थे। लेकिन गाइस यहाँ पे 2021 के अंदर इन्होंने एक अमेंडमेंट लाया गया और यहाँ पे क्या हुआ, एसएफटी का जो क्राइटेरिया था वो यहाँ पे इसको इंक्रीज कर दिया गया है। तो गाइस अब क्या होगा, अब आपका जो कैपिटल गेन होता है, मतलब आपको कैपिटल गेन कैलकुलेट करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। आपका जो स्टॉक एक्सचेंज होगा, आपने जितने भी शेयर्स बाय किए, जितने भी शेयर्स सेल आउट, सेल आउट किए, उन सभी की reporting यहाँ पे आपको एआईएस के अंदर दिखने लग जाएगी। इसके अलावा गाइस जितनी भी डिविडेंड की इनकम है वो भी यहाँ पे आपको एसएफटी के अंदर दिखाई देगी, और जो इंटरेस्ट की इनकम भी है, चाहे छोटे से छोटा इंटरेस्ट हो, उसकी भी जो reporting है आपको एसएफटी के अंदर दिखाई देने लगी है। और गाइस ये चीज यहाँ पे एप्लीकेबल हो चुकी है जब से यहाँ पे गवर्नमेंट ने एआईएस पोर्टल को लॉन्च किया है। सो गाइस ये मैंने आपको एक पूरी समरी बता दी एसएफटी के ऊपर। इसके ऊपर अगर आप अधिक जानकारी चाहता है एएस पोर्टल वगैरह क्या होता है, इसके ऊपर एक मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, लिंक जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप लोग जाकर वहां पे देख सकते हैं। So guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आप लोगों की कोई भी डाउट्स है कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.